Hello friends, Pri Education में स्वागत है आपका। चलिए आज हम 6 अक्टूबर के करंट अफेयर्स को देख लेते हैं कि क्या-क्या बातें हैं। तो हमारा पहला क्वेश्चन है, हाल ही में कौन ऑस्ट्रेलियाई धरती पर टेस्ट शतक बनाने वाली प्रथम भारतीय महिला क्रिकेटर बनी है? A Shafali Verma, B Jhulan Goswami, C Smriti Mandhana, D Harmanpreet Kaur. इसका आंसर है सी स्मृति मंधाना। जैसा कि आप यहाँ इमेज में भी देख सकते हैं, यही है स्मृति मंधाना, क्रिकेटर स्मृति मंधाना। इन्होंने ही ऑस्ट्रेलिया की धरती पर पहली भारतीय महिला क्रिकेटर बनी है जिन्होंने शतक लगाया है। वहाँ पर अभी पिंक बॉल टेस्ट हो रहा है ऑस्ट्रेलिया और भारत के बीच, मैंने आपको प्रीवियस वीडियो में बताया था, तो उसी में इन्होंने ये कारनामा करके दिखाया है। तो चलिए हम नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। हमारा अगला क्वेश्चन है, कौन व्यक्ति हाल ही में क्रिप्टो करेंसी के बारे में जागरूकता फैलाने के लिए कोविन डीसीएक्स के ब्रांड एम्बेसडर बने हैं? A Rahul Dravid, B Amitabh Bachchan, C Anil Kapoor, D Sachin Tendulkar. जैसा कि आप इमेज में भी पहचान सकते हैं, इसका आंसर होगा बी अमिताभ बच्चन, जैसा कि आप इमेज में भी देख सकते हैं। तो चलिए हम नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। हमारा अगला क्वेश्चन है, हाल ही में कौन दालचीनी की संगठित संगठित खेती करने वाला भारत का पहला राज्य बना है? A Himachal Pradesh, B Paschim Bengal, C Arunachal Pradesh, D Nagaland. इसका आंसर है ए हिमाचल प्रदेश। जैसा कि आप यहाँ इमेज में भी देख सकते हैं, हमारे भारत के मैप में हिमाचल प्रदेश यहाँ पर स्थित है उत्तर में। हिमाचल प्रदेश की राजधानी शिमला है, वहाँ के सीएम जयराम ठाकुर हैं और गवर्नर विश्वनाथ आर्लेकर हैं। तो चलिए हम नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। हमारा अगला क्वेश्चन है, भारतीय जीवन बीमा निगम एलआईसी के प्रबंध निदेशक के रूप में किसने कार्यभार संभाला? A B C Patnaik, second है अशोक मेहता, थर्ड है जी बी दुबे, फोर्थ है केशव चौहान। इस क्वेश्चन का आंसर है ए बी सी पटनायक।
जैसे यहाँ पर आप इमेज में देख सकते हैं, यही है बीजी पटनायक जी और इन्होंने मुकेश कुमार गुप्ता का स्थान लिया है। इन्होंने मुकेश कुमार गुप्ता को रिप्लेस किया है क्योंकि मुकेश कुमार गुप्ता जी का कार्यकाल 30 सितंबर 2021 को ख़त्म हो गया है, इसलिए अब बीजी पटनायक एलआईसी के प्रबंध निदेशक बने हैं। एलआईसी की स्थापना हुई थी 1956 में, एक सितंबर। तो चलिए हम अगले क्वेश्चन को देखते हैं। हमारा अगला क्वेश्चन है, हाल ही में दिए गए F I H hockey star awards 2021 में किसे सर्वश्रेष्ठ महिला खिलाड़ी का अवार्ड मिला है? A Rani Rampal, B Gurjeet Kaur, C Laura Burden, D Sebi Hitch. इसका आंसर है बी गुरजीत कौर। ये महिला खिलाड़ी का, सर्वश्रेष्ठ महिला खिलाड़ी का अवार्ड इनको मिला है गुरजीत कौर को, जैसा इमेज में देख सकते हैं। और मेल में मिला है कप्तान हरमनप्रीत सिंह को मिला है। तो चलिए हम नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। हमारा अगला क्वेश्चन है, किस देश के प्रधानमंत्री अबी अहमद ने पाँच साल के दूसरे कार्यकाल के लिए शपथ ली है? A Ethiopia, B Iran, C France, D Italy. इसका आंसर है ए इथोपिया। जैसा कि आप इमेज में देख सकते हैं, यही हैं अली अबी अहमद। और एक इंटरेस्टिंग बात यह बता दें फ्रेंड्स कि जो ये इथोपिया के जो ये प्रधानमंत्री हैं अदीस अबाबा, सॉरी इथोपिया के जो प्रधानमंत्री हैं अबी अहमद, जो आपको इमेज में दिख रहे होंगे, इनको 2019 में नोबेल का शांति पुरस्कार मिला था, शांति का नोबेल पुरस्कार मिला था। तो इथोपिया की बात आई तो हम आपको बता देते हैं, इथोपिया की जो कैपिटल है वो अदीस अबाबा है। ये 2018 से ही इथोपिया के पीएम हैं। तो चलिए फ्रेंड्स नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। किस देश ने पहली बार परमाणु पनडुब्बी से लॉन्च किए जाने वाले घातक जिरकॉन हाइपरसोनिक मिसाइल का सफल परीक्षण किया है? ए नेपाल, बी रूस, सी चीन, डी पाकिस्तान। इसका आंसर है बी रूस। रूस की बात आए तो हम आपको बता देते हैं कि रूस की राजधानी मास्को है।
हमारा अगला क्वेश्चन है, आरबीआई ने बैंक ऑफ बड़ौदा के किस पूर्व महाप्रबंधक को एनबीएफसी का प्रशासक नियुक्त किया है? A Dinesh Pant, B Padam Kumar, C Rajneesh Sharma, D Diwakar Prasad Singh. इसका आंसर है सी रजनीश शर्मा। तो चलिए फ्रेंड्स, हम अगला क्वेश्चन आपके लिए रखे हैं, इसका जवाब आप कमेंट बॉक्स में दीजिएगा। कौन व्यक्ति हाल ही में क्रिप्टो करेंसी के बारे में जागरूकता फैलाने के लिए कॉइन डीसीएक्स के ब्रांड एम्बेसडर बने हैं? A Rahul Dravid, B Amitabh Bachchan, C Anil Kapoor, D Sachin Tendulkar. इसको हमने ऊपर पढ़ा है, तो आप कमेंट बॉक्स में लिखने की कोशिश कीजिएगा कि इसका आंसर क्या है। और आपको अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर कीजिएगा और अगर आप हमारे चैनल में नए हैं तो सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। तो चलिए, अगर आपने पुराने वीडियोस नहीं देखे हैं तो मैं लिंक डिस्क्रिप्शन में डाल दूँगी, आप वहाँ से देख लीजिएगा। चलिए, thanks for watching, next video में मिलते हैं।